इस वीडियो के अंदर आज मैं बात करूंगा RPF CONSTABLE/SI हो या कांस्टेबल हो, जिसकी भर्ती के बारे में बहुत ज़्यादा वीडियोस ऑलरेडी सर्कुलेट हो रही हैं और इसके माध्यम से मैं एकदम क्लैरिफिकेशन देना चाहूँगा इसके रिगार्डिंग। देखिएगा, जिस तरह से आ, आपको बताया जा रहा है कि साहब नोटिफिकेशन आ गया है, बहुत जगह बोला जा रहा है या फिर अभी आना बाकी है, तो 9000 पदों के बारे में आपने बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन सुनी होगी और इसका देखिएगा भर्ती होगी या नहीं होगी या फिर ये फर्जी खबर है। ये एक्चुअल में रेलवे ने अपने ट्विटर हैंडल से क्लियर किया है कि ये जो 9000 पदों पर भर्ती की बात हो रही है ये सही है या फिर गलत है। तो देखिएगा आज इस वीडियो में खैर RPF CONSTABLE के अंदर जो SYLLABUS आता है उस SYLLABUS को मैं आपके सामने तो रखूँगा, साथ ही में जो, जो एग्ज़ाम पहले हो चुका है उसके भी मैं क्वेश्चंस आपके सामने रखूँगा। अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो देखो देखो ये कंफर्म है कि भर्ती आएगी। अब एक महीने बाद आए या दो महीने बाद में आए, ये समय समय की बात होगी। <clears throat> भर्ती तो आएगी। तो वर्तमान में ट्विटर पर क्या ट्वीट किया गया है, क्या उसका जवाब आया, वो मैं आपको बताऊंगा। साथ ही मैं कुछ सवाल भी लेके आया हूं ताकि आपका एक, एक तरह से रिवीजन हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि पुराने साल में जो आप पेपर में क्वेश्चन आए थे उन्हें आप कितना अच्छा कर पा रहे हैं। ठीक है, तो पूरा प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले हम यहाँ ले लेते हैं इसके PATTERN के बारे में। देखिएगा, जब आप एग्जाम देते हैं तो उस टाइम पर आपको पता होगा इसमें तीन सब्जेक्ट का बोलबाला होता है, यानी कि आपका मैथ आता है पैंतीस नंबर का, पैंतीस नंबर की जीके आती है, माफ़ी चाहूँगा रीजनिंग, और पचास नंबर की जो है जीके आता है। तो जीके में साइंस का भी, करंट अफेयर का भी, स्टैटिक जीके का भी, इंटरनेशनल रिलेशनशिप, वो सारे सवाल यहाँ पर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर देखिए टोटल प्रश्न होते हैं एक सौ बीस और जो आपको टाइम मिलता है वो आपको कितना मिलता है, नब्बे मिनट का टाइम मिलता है। ठीक है, और इसके साथ ही में आपको नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलती है एक बट्टा तीन की। तो एक बट्टा तीन की नेगेटिव मार्किंग आपको नब्बे मिनट का समय मिलेगा, यानी डेढ़ घंटे का एक सौ बीस प्रश्न करने के लिए। आपको पता होगा पिछली बार जो इसका पेपर हुआ था कितना हाई से हाई कट ऑफ गया था, यस और नो। तो आप जानते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट का ये सर्विस होता है, बहुत ही शानदार अपने आप में होता है। तो ऐसे में इन सब के लिए आपको तैयारी भी बहुत बेस्ट करनी होगी। अब मैं उम्र की बात कर लेता हूँ। देखो जनरल, ओबीसी, एसटी, एसटी और एससी के लिए, जनरल के लिए अठारह से पच्चीस साल, ओबीसी के लिए अठारह से अट्ठाईस साल और एससी एसटी के लिए अठारह से तीस साल, ये इसमें उम्र जो होता है वो रखा जाता है। PHYSICAL की मैं बात कर लेता हूँ। PHYSICAL में क्या क्या होता है, आपको PHYSICAL को भी थोड़ा ध्यान रखना है। तो देखिएगा PHYSICAL में आपको याद रखना है, मेल कैंडिडेट्स के लिए पाँच पॉइंट यानी पाँच दशमलव चार पाँच मिनट के अंदर सोलह सौ मीटर की रनिंग करनी होती है और इसमें लॉन्ग जंप होती है चौदह फीट और हाई जंप होती है चार फीट। ये आपका PHYSICAL है जो कि क्वालिफाइंग नेचर का होता है। इसके बाद में फीमेल की बात कर लेते हैं, लड़कियों की। तो फीमेल में याद रखिए आठ सौ मीटर की रनिंग होती है तीन दशमलव चार पाँच मिनट के अंदर। इधर नौ फीट आपको लॉन्ग जंप लगानी होती है, तीन फीट आपको हाई जंप लगानी होती है।
तो ये रहा डाटा आपका फीमेल का, तो ये महिलाओं का डाटा हो जाएगा। अब देखिएगा हाइट के बारे में मैं बात कर लेता हूँ, तो हाइट का आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। मेल कैंडिडेट्स के लिए जो हाइट है वो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रखी गई थी, इधर एससी एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर ये हाइट मांगी जाती है। अब चेस्ट की बात करते हैं तो पुरुषों की जो चेस्ट होती है, सीना जो होता है, वो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 80 से पिचासी, 80 नॉर्मल होता है, 5 सेंटीमीटर का फ्लैप होना चाहिए। इधर <clears throat> एससी एसटी के लिए छिहत्तर दशमलव दो से लेकर के इक्यासी दशमलव दो सेंटीमीटर तक होना चाहिए। इसके बाद में मैं कुछ हाइट की बात कर लेता हूँ। तो हाइट को देखो, फीमेल की हाइट की बात करते हैं तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। इधर बात कर लेते हैं एससी एसटी के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। ये हाइट की बात हो गई है, ओके। अब मैं आपको मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का जो एक ट्वीट जो आया था वो देखो, इस ये, ये जो इसमें ऑलरेडी उन्होंने ये निकाला है, तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर देखिएगा ये इस तरह से एक थंबनेल बना हुआ है जिसको लेकर के उन्होंने एग्जैक्टली बताया कि फेक है, मतलब एकदम जो है बात सही नहीं है। देखिए लिखा हुआ RPF CONSTABLE भर्ती 2023, RPF CONSTABLE सब इंस्पेक्टर के 9000 पदों पर निकली बम्पर भर्ती, 9000 स्टार्ट लाइन यानी कब से ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा इसका फॉर्म, और टेन ट्वेल्थ जो है पास भर्ती है, नोटिफिकेशन आ गया। इस तरह से जो है ये एक न्यूज़ जो है वो वायरल हो रही थी। तो ऐसे में आपको ये पता होना चाहिए कि आरपीएफ की तरफ से यहाँ पर ऑफिशियल जो जवाब आया है वो ये है। देखिएगा, ये देखिए ऑफिशियल जवाब है कि भ्रामक खबरों से बचें। यह सूचित किया जाता है कि आरपीएफ और भारतीय रेल की ओर से इस प्रकार की भर्ती का कोई भी नोटिफिकेशन नहीं निकाला गया है। झूठी खबरों से बचें और रेलवे, रेलवे की आधिकारिक वेबसाइट से ही जानकारी प्राप्त करें। तो वर्तमान में ये जो नोटिफिकेशन सर्कुलेट किया जा रहा है वो एकदम गलत है, ऐसा अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। इन फ्यूचर आपको पता है भर्ती ज़रूर आएगी ये, अब जब आएगी तब आएगी, लेकिन वर्तमान में ये एक ट्वीट के माध्यम से कंफर्म किया है कि अभी तक ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद में आप ये देख रहे हैं ये 26 मई को क्लैरिफिकेशन दिया गया था, 26 मई को शाम को ये साढ़े सात बजे, ये मैं एग्जैक्टली उसके बाद में फिर मैं खुद जो है थोड़ा सा ये व्हाट्सएप पर आया था, फिर मैं खुद गया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के। इसके साथ ही मैं यहाँ पर जब मैंने ये देखा 26 मई के दौरान, तो एग्जैक्टली जो है ये मुझे नोटिस जो एक ये जो क्लैरिफिकेशन था रेलवे की तरफ से वो निकाला। तो मतलब ये कंफर्म हो जाता है कि रेलवे की तरफ से ही जो है ये निकाला गया था। ओके, चलिए अब मैं बात करता हूँ आपके, यानी कि आपने देखा होगा पहले जो इसका पेपर हुआ था कांस्टेबल का, उसके कुछ, कुछ मैंने सवाल रखे, तो इनके आप कमेंट के अंदर जवाब देना और बड़ा अच्छा लगेगा। जिन जिन के जवाब सही आएंगे उनकी कमेंट को पिन करके और विद्यार्थियों को भी सही आंसर का पता चलेगा।
तो आपके सामने है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब क्या होता है। आपके सामने ऑप्शन काफी सारे दे रखे हैं। बहुभाषी होता है इसका मतलब धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब, या बस एक धर्म का पालन करना होता है, या सौंदर्यीकरण होता है, या सुरक्षित होता है। तो ये आपको मुझे बताना है इन चार में से क्या होगा। इसके बाद में एक सवाल और आया था कि भारतीय अर्थव्यवस्था में प्रयुक्त प्रणाली कौन सी है? सार्वजनिक क्षेत्र की प्रणाली है वो, पूंजी अर्थव्यवस्था, निजी विकल्प या मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो ये आपको एग्जैक्टली आंसर बताना है। इसके बाद में आपको बताना है कि राज्य का राज्यपाल होता है, यानी राज्य का राज्यपाल कौन है? मंत्रिपरिषद होता है वो, या संसद हो, संसद का होता है, या कैबिनेट का होता है, या संसदीय समितियों का होता है। एग्जैक्ट आंसर क्या होगा और जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा। पूछा गया है कि दुनिया का डैश सर्वोच्च शिखर कौन सा है, यानी कि इनमें से कौन सा पर्वत है जो सबसे ऊंचा है दुनिया का, संसार का। नाम है कंचनजंगा और किलिमंजारो, सवा सलाद पर्वत या माउंट एवरेस्ट। इन चारों में से कौन सा विकल्प जो है वो सही होगा। इसके बाद में पूछा गया था कि साहब अशोक स्तंभ कहाँ पर है, तो आपके लिए ऑप्शन है सांची में, सारनाथ में, पाटलिपुत्र में या फिर महरौली में। चारों में से सही आंसर क्या होगा वो आपको बताना है। आपको अगला सवाल पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक लकड़ी की लुगदी का रासायनिक प्रतिक्रियाओं द्वारा बनाया गया फाइबर है। तो लकड़ी की लुगदी से जो फाइबर बनाया जाता है उसका नाम पॉलिएस्टर, नाइलॉन, बैग या फिर रेयॉन। चारों में से क्या होगा। आपके लिए एक सवाल और है कि रियो पैरा ओलंपिक 2016 में पहली भारतीय महिला पैरा ओलंपिक पदक, पदक की पदक विजेता दीपा मलिक ने कौन सा पुरस्कार जीता था? चारों में तांबा, रजत, सोना, कांस्य, चारों में से सही आंसर क्या होगा बताना है आपको कमेंट करके। अगला सवाल है कि दक्षिण भारतीय मंदिरों में प्रवेश द्वार को क्या कहा जाता है? तो प्रवेश द्वार को क्या कहते हैं? साउथ साइड में जो मंदिर होते हैं उनकी जो प्रवेश द्वार होता है, एंट्री होता है, एंट्री गेट को गोपुर या घर बोलते हैं या विमान या अंतरिक्ष बोलते हैं, बताइए जल्दी से आप। आगे एक और सवाल मैंने ले रखा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पिचासी के अंदर, 1950 के अंदर, 1889 के अंदर, 1947 के अंदर। चारों विकल्पों में से आपको सही विकल्प का जवाब देना है। एक और सवाल पूछा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन एक आणविक अखंड है? ऑप्शन है क्लोरीन, ऑक्सीजन, सल्फर या ऑर्गन। चारों में से कौन सा विकल्प ठीक होगा? आगे आपसे पूछता हूं, इनमें से जो चार ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से कौन अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है?
आठ बिंदु वे, डंकन का सकरा रास्ता, दस डिग्री चैनल, कोको वे। इन चारों में से क्या होगा, आपका जवाब मुझे चाहिए। इसके बाद में लास्ट सवाल है, क्षय रोग और टीबी रोग किसके कारण होता है? आपको मुझे बताना है। ऑप्शन है प्रोटोजोआ, कवक, वायरस या बैक्टीरिया। इन चारों में से कौन सा विकल्प है जिसकी वजह से क्षय रोग यानी टीबी, वो क्षय रोग जो यानी कैंसर और टीबी जो है वो होता है। तो ये आपके सामने मैंने सवाल वो रखे थे जो एक्चुअल आपके पेपर में आ गए हैं, ठीक है। वो इनका मकसद ये था कि आपको वीडियो के साथ में भी कुछ इन्फॉर्मेशन आपकी पढ़ाई से संबंधित रहे, वीडियो वेस्ट जो है आपको ना लगे। इसी तरह से अगर नया नोटिफिकेशन इसका जब भी आएगा, देखो भर्ती आएगी इसमें कोई डाउट नहीं है, लंबा समय हो गया है भर्ती, पहले बहुत लंबे समय के बाद में अभी तक जो नहीं देखने को मिली है, तो भर्ती आएगी ये कन्फर्म है। इसलिए आप अपनी तैयारी को भी अच्छे से रखें, मजबूत रखें, ठीक है। नेगेटिविटी बिल्कुल अपने मन के अंदर ना लाए और आपको पता होना चाहिए कि ऐसा ही हो या कांस्टेबल हो, कट ऑफ बहुत हाई आ जाती है। तो बहुत हाई का मतलब है बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। यही मैं कहना चाहूँगा। लास्ट जाते जाते अपना आप ध्यान रखें, बेस्ट ऑफ लक। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट छोड़ दीजिएगा। जो मैंने आपको सवाल पूछे उन सभी सवालों के जवाब आप कमेंट के अंदर दीजिएगा। धन्यवाद।